हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वन प्लस के ऑक्सीजन ओएस 13.1 के Official अपडेट के बारे में। और फाइनली ये जो अपडेट है ना वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। सो कहां पर ये अपडेट है वो रिलीज किया गया है और मैं आप लोगों के सामने एक शेड्यूल है ना वो भी यहाँ पर शेयर करूंगा, जिसके अंदर आपको पता चलेगा कि वन प्लस के ऐसे कौन कौन से डिवाइस है जिनके अंदर आपको कलर ओएस 13.1 और यहाँ पर ऑक्सीजन ओएस 13.1 का अपडेट है वो यहाँ पर पहले मिलेगा। ऑक्सीजन ओएस 13.1 का अपडेट है वो तो इंडिया में आएगा और कलर ओएस 13.1 का अपडेट है वो आपको चाइना के अंदर मिलेगा। तो कंप्लीट इस वीडियो को देखना। वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है और यार चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ये अपडेट है वो इंडिया में रिलीज होगा आप लोगों को वीडियो यहीं पे मिल जाएगी। और Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी वन प्लस की कम्युनिटी है वो हम लोग यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं, तो ज्वाइन यहाँ पर कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कहां पर ये अपडेट है वो रिलीज किया गया है। तो आप लोग यहाँ पर ये वाली लैंग्वेज है वो देख के अंदाजा लगा सकते हो कि सबसे पहले अपडेट है वो कौन सी कंट्री के अंदर आ सकता है। वन प्लस और ओप्पो, तो जिन कंट्री से ये कंपनी बिलोंग करती है तो वो है चाइना। चाइना के अंदर ये अपडेट है वो रिलीज किया गया है और और चाइना के अंदर जितने भी जो वन प्लस के डिवाइस हैं उनके अंदर कलर ओएस का अपडेट है वो रिलीज किया जाता है। और आज के टाइम पे कलर ओएस और ऑक्सीजन ओएस के अंदर कोई ज़्यादा डिफरेंस है ना वहाँ पर नहीं रह गया है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कलर ओएस 13.1 का अपडेट है वहाँ पर चाइना के अंदर ऑलरेडी रिलीज हो चुका है और अपडेट की साइज आप लोगों को मिलती है 185.45 MB। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि कलर ओएस 13.1 और ऑक्सीजन ओएस 13.1 का जो अपडेट है ना वो एक ऐसा अपडेट होगा कि आपके फ़ोन के अंदर जो बग्स थे ना उनको सॉल्व किया जाएगा, आपके फ़ोन की परफॉर्मेंस है उसको यहाँ पर इंप्रूव किया जाएगा, ताकि यहाँ पर कोई नए फीचर है ना जो भी यहाँ पर आएंगे तो उनके अंदर आप लोगों को बग्स है वहाँ पर कम से कम देखने को मिले। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर शेड्यूल के बारे में कि कौन कौन से डिवाइस के लिए जो अपडेट है वो यहाँ पर आएगा। तो ये वाला आप लोग देख पा रहे होंगे colour OS 13.1 roll out upgrade plan. तो सबसे पहले अपडेट है ना वहाँ पर रिलीज किया जाएगा 21 अप्रैल 2023 ईयर के अंदर, मतलब कि इसी मंथ के अंदर और 21 डेट के अंदर। तो इसके अंदर आप लोगों को सबसे पहले वन प्लस एस, एक वन प्लस का डिवाइस आ चुका है और फाइंड एक्स फाइव प्रो। और एक काफी अच्छी बात यह है कि OnePlus ten Pro five G जो डिवाइस है ना इसके लिए भी अपडेट है वो चाइना के अंदर 21 अप्रैल को मिल जाएगा। तो ये जो अपडेट है ना वो इंडिया के अंदर आप लोगों को अप्रैल की एंडिंग से पहले पहले कभी भी देखने को मिल जाएगा OnePlus ten Pro five G device के लिए। तो अगर आप लोग ये वाला डिवाइस यूज करते हो तो यहाँ पर वेट कीजिए। बाकी बात करें 24 अप्रैल 2023 डेट को, तो यहाँ पर वन प्लस नाइन प्रो और 5G।
फाइंड एन टू और एक और यहाँ पर वन प्लस का डिवाइस है जो कि है OnePlus nine five G. तो वन प्लस नाइन और OnePlus9 Pro जो कि वन प्लस के एक फ्लैगशिप डिवाइस है, उनके लिए आपको अपडेट है वो 24 अप्रैल को चाइना के अंदर मिल जाएगा। तो ये जो अपडेट है ना वो आप लोगों को मई का जो यहाँ पर फर्स्ट वीक है उसके अंदर कभी भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है। उसके बाद में ये कुछ ओप्पो के डिवाइस हैं और यहाँ पर भी आपको ओप्पो के डिवाइस मिलते हैं, वन प्लस के डिवाइस नहीं है। और यहाँ पर एक OnePlus S two V, OnePlus S two, OnePlus S racing edition five G और यहाँ पर वन प्लस एस प्रो। तो ये चारों डिवाइस वो आपको चाइना के अंदर मिलते हैं, इंडिया के अंदर नहीं है। वन प्लस इलेवन, अब इसके लिए आप लोगों को जो अपडेट है वो मई 2023 मंथ के अंदर मिलेगा। तो आप लोगों को यहाँ पर मिड मई का या फिर 20 मई तक का वेट कर लेना है। वन प्लस इलेवन डिवाइस अगर आप लोग यूज करते हो इंडिया में अपडेट है वहां पर आ जाएगा। उसके बाद में OnePlus9RT, nine इस तरीके से लिखा गया है और आर टी फाइव जी, तो फाइव जी डिवाइस है, इसके लिए भी आप लोगों को जो अपडेट है ना वहां पर देखने को मिल जाएगा अप्रैल के सॉरी मई के मंथ के अंदर। और OnePlus9R five G तो इसका भी नेम आ चुका है। और वन प्लस एट, तो ये काफी अच्छी बात है कि वन प्लस एट डिवाइस है उसके अंदर भी अपडेट आएगा। वन प्लस एट प्रो का भी आप लोगों को नेम मिल जाता है और शॉकिंगली आप लोगों को वन प्लस एट टी जो डिवाइस है इसका भी नेम यहाँ पर मिल जाता है। तो तीनों OnePlus eight series plus OnePlus9R और नाइन आर टी और इलेवन, इन सभी के लिए आप लोगों को जो अपडेट है ना वहां पर मई का जो मंथ है उसके अंदर कभी भी देखने को मिल जाएगा। तो 20 मई के आसपास ये जो अपडेट है वहां पर आ सकता है। अगर मई के स्टार्टिंग में ही जो अपडेट है ना वो चाइना के अंदर आ जाएंगे। कोई भी अपडेट चाइना के अंदर रिलीज होता है तो वो आप लोगों को यहाँ पर अंडर 20 डेज से पहले पहले इंडिया के अंदर मिल जाएगा। और यहाँ पर जो आप लोगों को नीचे भी कुछ डिवाइस मिलते हैं जो कि यहाँ पर वन प्लस के नहीं है, सारे ओप्पो के डिवाइस हैं। और इस साइड भी आप लोगों को जितने भी डिवाइस मिलते हैं वो यहाँ पर वन प्लस के डिवाइस नहीं है। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कहीं पे भी नोड डिवाइस है ना उनका नेम क्यों यहाँ पर नहीं है। तो इसका सिंपल सा एक रीजन है कि जो यहाँ पर वन प्लस नोड के जितने भी जो यहाँ पर डिवाइस है ना वो यहाँ पर इंडिया के अंदर है, चाइना के अंदर वन प्लस नोड का एक भी डिवाइस नहीं है। तो वहां पर तो शेड्यूल यहाँ पर कैसे रिलीज किया जाएगा। अगर इंडिया में अपडेट आएगा तो आप लोगों को शेड्यूल है वो जरूर से यहाँ पर मिल जाएगा। बाकी मैं आपको एक थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर OnePlus Nord two T, OnePlus Nord C E two lite five G ऐसे कुछ डिवाइस है जिनके लिए आप लोगों को जो अपडेट है ना वहां पर मई के नेक्स्ट मंथ के अंदर मिल जाएगा। तो जून मंथ है उसका आप लोग वेट कर सकते हो अगर आप लोग ये दो वन प्लस के डिवाइस यहाँ पर यूज करते हो। और बाकी के जो वन प्लस के डिवाइस हैं उनके लिए आपको अपडेट है वो क्वार्टर टू के एंड तक कभी भी देखने को मिल जाएगा। अब ये एक स्क्रीनशॉट है ना वो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है जो कि कलर ओएस पॉइंट वन अपडेट का आप लोगों को मिलता है। तो इसके अंदर बेसिकली कुछ यहाँ पर लेआउट है ना वो चेंज किया गया है, जो कि इंडिया में आप लोगों को ओ डायलर एप्लीकेशन मिलती है, तो उसके अंदर आप लोगों को कुछ ना कुछ चेंजेस है ना वहाँ पर जरूर से देखने को मिल जाएंगे। और ये वाला तो मैंने आपको बता दिया है किस तरीके से आप लोगों को इसकी साइज मिल जाती है और यहाँ पर 13.1 मेंशन किया गया है। बाकी चेंज लॉग के अंदर आप लोग देख पाओगे सब कुछ चाइना के अंदर मेंशन किया गया है, तो ज़्यादा कुछ तो यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है। बस यहाँ पर इतना समझ में आ रहा है कि एक्सडीआर मोड और यहाँ पर जो वाईफाई नेटवर्क है उसको थोड़ा बहुत यहाँ पर इंप्रूव किया जाएगा 13.1 के अपडेट के अंदर। अब एक और डिवाइस है G T Neo five S E, इसका भी एक स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है जिसके अंदर आपको पता चलता है 13.1.0 का अपडेट है वो अभी करंटली इस डिवाइस के अंदर चल रहे हैं, जो कि सभी कुछ यहाँ पर चाइनीज लैंग्वेज के अंदर मेंशन किया गया है। तो एक गाइस मैं आपको काफ़ी अच्छी बात बताता हूँ, सैमसंग के जितने भी जो यहाँ पर फ्लैगशिप डिवाइस हैं या फिर सैमसंग के जो मिड रेंज डिवाइस है ना या फिर बजट डिवाइस है, उनके लिए भी one U I five dot one का अपडेट है ना वहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है सभी डिवाइस के लिए। और यहाँ पर काफ़ी अच्छी बात है कि सैमसंग का जो यहाँ पर S twenty three ultra device है जो कि एक लाख पच्चीस हज़ार का डिवाइस है, उसके अंदर one U I five point one का अपडेट है वो प्री इंस्टॉल मिला था। लेकिन यहाँ पर कलर ओएस 13.1 का अपडेट है ना जो कि चल रहा है Find X six Pro five G device के अंदर, वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और इसके अंदर आप लोगों को एनिमेशन है ना वो भी काफ़ी यहाँ पर अच्छी मिलेगी। आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो यूज़र है ना इन्होंने अपना एक्सपीरियंस है वो शेयर किया है। तो ये आप लोगों को डिवाइस मिलता है Oppo Find X six Pro, तो काफ़ी अच्छी आप लोगों को एनिमेशन है ना वो यहाँ पर मिलेगी ऑक्सीजन ओएस 13.1 और कलर ओएस 13.1 के अपडेट के अंदर। तो वेट आप लोग यहाँ पर कर सकते हो। तो बाकी यही न्यूज़ थी जो कि यहाँ पर सामने निकल के आ रही थी, तो ये मैंने आपके साथ में ऑलरेडी यहाँ पर शेयर कर दिया है। बाकी अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो बता सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे प्रेस कर लेना और जो Telegram चैनल है उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।